विनोद अग्निहोत्री जी आपके पास आते हुए, ये जो त्रिपुरा है, देखिए एक छोटा सा राज्य, 60 विधानसभा की वहाँ पर सीटें, दो लोकसभा की सीटें आती हैं, लेकिन बीजेपी के दिग्गजों ने जिस तरह से अपनी पूरी ताकत वहाँ पर झोंक कर रखी है, जबकि वहीं कांग्रेस पार्टी की बात करें, यह अलहदा बात है कि वो लेफ्ट के साथ चुनावी मैदान में है, लेकिन बीजेपी का यह कहना है कि पश्चिम बंगाल में दोनों पार्टियाँ साथ में थी, वहाँ पर कुछ नहीं कर सकी और ममता बनर्जी की सरकार बन गई, तीन से सतहत्तर सीटों पर बीजेपी चली गई। लेकिन यहाँ पर बीजेपी के दिग्गजों ने जिस तरह से अपनी ताकत जोड़ जोड़कर वहाँ पर रखी हुई थी, लगातार वहाँ पर दौरे किए जा रहे थे, इसका संदेश क्या है और बीजेपी के लिए त्रिपुरा इतना ज्यादा महत्वपूर्ण क्यों है? विनोद जी।
देखिए चित्रा, 2023 का पहला चुनाव है और त्रिपुरा इसलिए महत्वपूर्ण है बीजेपी के लिए कि पूर्वोत्तर में त्रिपुरा से ही बीजेपी का आसाम के बाद त्रिपुरा से ही खाता खुला था और त्रिपुरा में लेफ्ट के रोल को जिस तरह से बीजेपी ने ध्वस्त करके और भारी बहुमत से अपनी सरकार बनाई थी, वो बहुत ही आश्चर्यजनक भी था और कांग्रेस एकदम एक परसेंट वोट पर पहुँच गई।
हम्म। हम्म।
और ये इस चुनाव के नतीजे, चूँकि आगे जो नौ राज्यों के चुनाव आठ राज्यों के होने हैं, उस पर भी असर डाल सकते हैं, भले ही छोटा राज्य हो, लेकिन चूँकि बीजेपी की यहाँ पूर्ण बहुमत की सरकार थी, बीजेपी ने अपने दो मुख्यमंत्री यहाँ पर बदले और, और जिस तरह से पूरा कंसंट्रेट किया है, तो बीजेपी के लिए त्रिपुरा को जीतना बड़ा महत्वपूर्ण है।
बिल्कुल बदले हैं, हाँ। हम्म।
एक तरह से जैसे अपने यहाँ जब सुबह दुकान खुलती है तो बोहनी कहते हैं ना, बोहनी, कि आप जो है पहले पहले आकर के कोई ग्राहक जो है पैसे देके अच्छी बोहनी हो गई।
हाँ।
तो अगर बीजेपी ये चुनाव जीतती है तो 2023 में उसकी अच्छी बोहनी होगी, और अगर वो चुनाव में अगर बहुमत का आंकड़ा नहीं छू पाती है, सरकार भले बना ले, तो कहीं ना कहीं परसेप्शन जो बना हुआ है उस पर असर पड़ेगा।
हम्म।
इसलिए बीजेपी के लिए बहुत महत्वपूर्ण है। और कांग्रेस ने इस चुनाव को पूरी तरह से लेफ्ट के भरोसे छोड़ दिया है।
बिल्कुल।
कांग्रेस का कोई बड़ा नेता वो प्रचार करने नहीं गया, ना राहुल गांधी गए, न खड़गे जी का कोई इस तरह की सूचना आई, कोई बड़ा नेता नहीं गया, प्रियंका गांधी भी नहीं गई, तो इसलिए पूरी तरह से लेफ्ट के भरोसे छोड़ दिया।
बिल्कुल।
और त्रिपुरा में एक लंबे समय तक लेफ्ट का शासन रहा, कांग्रेस की सरकारें रही, लेकिन जिस तरह बीजेपी का उद्भव हुआ है, जिस तरह बीजेपी का प्रसार हुआ है, तो वो पूर्वोत्तर में बीजेपी का एक बड़ा गढ़ बन गया है त्रिपुरा। इसलिए भी बीजेपी के लिए बहुत महत्वपूर्ण है इस चुनाव, चुनाव को जीतना।
बिल्कुल सही कहा आप। शून्य से शिखर तक का जो रास्ता तय किया है भारतीय जनता पार्टी ने, उसको वो खोना नहीं चाहते हैं। यही कारण है, जरा आप सोचिए, तीन दिनों के भीतर अगर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की दो दो बड़ी रैलियाँ वहाँ पर होती हैं, अलग अलग हिस्सों में उनका रोड शो होता है, तो इसके जरिए आप समझ सकते हैं कि त्रिपुरा भारतीय जनता पार्टी के लिए कितना ज्यादा अहम है। और जैसा कि विनोद जी बता रहे थे कि कांग्रेस पार्टी ने अपना पूरा का पूरा पूरी जो जिम्मेदारी है वो लेफ्ट के भरोसे वहाँ पर छोड़कर रखी हुई है। लेकिन तीपरा मोथा ये किस तरह का फैक्टर बनेगी और ये किसको ज्यादा नुकसान पहुंचाएगी, ये अपने आप में बड़ा सवाल बना हुआ है। एक तरफ माणिक साहा की ओर से किस तरह के दावे किए जा रहे हैं और त्रिपुरा के त्रिपुरा मोथा के मुखिया की ओर से चुनाव को लेकर क्या दावा किया जा रहा है, दोनों को सुन लेते हैं, उसके बाद चर्चा में आगे बढ़ेंगे।
जो वातावरण चेंज हुआ है पाँच साल में, उसके लिए आप प्रद्युत को नहीं दोषी ठहरा सकते हैं। जो उनकी गवर्नेंस रही है वही बताता है कि त्रिपुरा में पाँच साल में पूरे पहाड़ी इलाके में और जनरल एरियाज में भी जो बीजेपी का प्रदर्शन रहा है वो खराब रहा है। अगर उनका प्रदर्शन अच्छा रहता तो वो पाँच साल के पहले ही अपने मुख्यमंत्री को क्यों हटाते? किंग कौन बनाता है? ईश्वर बनाता है, भगवान बनाता है। मैं हिंदू मैं हिंदू हूं और मैं जानता हूं कि एक इंसान किसी को राजा नहीं बना सकता और डेमोक्रेसी में कोई राजा भी नहीं है। ये इवेंचुअली वही होगा जो पब्लिक चाहेगी और मैं जानता हूं कि पब्लिक इस समय हमारे ऊपर विश्वास करती है।
सर सीपीएम और कांग्रेस पे गठबंधन पे लड़ रहे हैं सर इस बार उस पर कुछ टिप्पणी?
इससे क्या फर्क पड़ेगा? यहाँ अनहोली अलायंस है, कोई फायदा नहीं होगा इससे। और हम लोग चाहते नहीं है, आप जानते हैं उनका कल्चर क्या है, सीपीएम का क्या कल्चर था, कांग्रेस का क्या कल्चर था, जानबूझकर ये सब करते हैं।
मालिक सर टिप मालिक सर टिपरा मोथा मालिक सर टिपरा मोथा एक पार्टी आई है उस पर क्या टिप्पणी? टिपरा मोथा पे सर आप।
इनका कुछ नहीं होगा, ये सब देखिए पाँच साल के बाद हमेशा आता रहता है दूसरा।
तो तीपरा मोथा को मुख्यमंत्री कोई बड़ा फैक्टर नहीं मानते हैं, लेकिन तीपरा मोथा का कहना है कि इस बार वो कमाल करने के लिए पूरी तरह से तैयार है। फिलहाल अलग अलग हिस्सों से जो वोट प्रतिशत सामने आया है, धलाई में तेरह दशमलव छह दो फीसदी वोट प्रतिशत वहां पर जनता बाहर निकली है, गोमती में तेरह फीसदी वोट पड़े हैं, खोवाई में तेरह दशमलव शून्य आठ फीसदी। कहां पर कितनी वोटिंग हुई है इन आंकड़ों से जानिए। उत्तर त्रिपुरा में तेरह दशमलव सात नौ फीसदी, दक्षिणी त्रिपुरा में चौदह दशमलव तीन चार फीसदी यहां के वोटर थोड़े ज्यादा जागरूक नजर आ रहे हैं, जबकि उनाकोटी में तेरह दशमलव तीन चार फीसदी वोट पड़े हैं। अब हमारे साथ ऋतिक मंडल हमारे संवाददाता भी जुड़े हुए हैं, सीधे उनका रुख करते हुए। ऋतिक, तेरह फीसदी के आसपास ही वोटिंग का प्रतिशत रहा है, लेकिन उम्मीद यही कि जैसे जैसे दिन चढ़े उसके बाद तस्वीर और ज्यादा बदले, लोग ज्यादा से ज्यादा घरों से बाहर निकले और वोटिंग में हिस्सा लें। लेकिन तीन बड़े मुद्दे अगर मैं आपसे जानना चाहूं, आपने लगातार वहां पर रिपोर्टिंग की है, आपकी हमने खबरें भी आप देखी हैं, दर्शकों ने देखी हैं, तीन बड़े मुद्दे ऐसे कौन है जो सबसे बड़ा फैक्टर इस बार के इलेक्शन में त्रिपुरा में रहने वाले हैं?
जी हाँ, देखिए चित्रा, आप भी यहाँ पर थी, आपने जायजा लिया जब चुनाव की प्रचार चल रहे थे तो आपने जैसे बताया कि फिलहाल पहले तो बता दें कि जो जहाँ पर हम हैं यानी त्रिपुरा के जो अगरतला या फिर इस यहाँ पर वोटिंग ट्रेंड पैटर्न कुछ इस तरीके से रहता है।
हम्म।
अमूमन तेरह प्रतिशत से कुछ ज्यादा वोटिंग सभी जो विधानसभा सीटें हैं वहां पर हो चुका है। ये सुबह का वक्त रहता है जो अगरतला में लोग पहले निकलते हैं, चाहे वो मॉर्निंग वॉकर्स हो या फिर सुबह के चाय नाश्ते के लिए निकले हैं। महिलाएं खासकर हमने सुबह से देखा कि वो लोग किस तरीके से मतदान करने पहुंच रही है। उसके बाद थोड़ा स्लो हो जाता है। इसके बाद जैसे ही जो घड़ी का कांटा 11 बजे पहुंचता है तो लोग फिर से मतदान करने निकलते हैं। बहरहाल आपको मैं बताना चाहूंगा जिस तरीके से अहम मुद्दे हैं, जहां पर मेरे पीछे ये जो जो राजबारी बांग्ला में जिसे कहा जाता है, यानी जो पैलेस है, जिसकी जिक्र हम अक्सर कर रहे हैं कि ये जो त्रिपुरा मोथा के बारे में जो इस बार चर्चा सबसे ज्यादा है, सबसे अहम है।
हम्म।
थोड़ी देर पहले मेरा प्रद्युत से बात हो रहा था, प्रद्युत देवबर्मा से बात हो रहा था, उनका कहना है कि उनके जो जिन 20 सीटों में उनका पार्टी दबदबा में है तो उनका कहना है वहां पर चुनाव बिल्कुल आसानी से और शांतिपूर्ण तरीके से हो रहा है और बहुत खुश मिजाज वो आज सुबह से दिख रहे हैं।
हम्म।
उनका कहना है बहुत कॉन्फिडेंट है, वो कह रहे हैं कि सरकार वही बनाएंगे। मुद्दा यही है क्योंकि इससे पहले त्रिपुरा में हमने कभी नहीं देखा कि इस तरीके से मानो जैसे इस तरीके से एक फाइट हो रहा है कि जो सत्तारूढ़ पार्टी यानी भारतीय जनता पार्टी के साथ तमाम अन्य दल वो लोग लड़ाई में है। हालांकि वो गठबंधन में नहीं है, लेकिन अलग अलग हिस्से से बीजेपी से लड़ रहे हैं। इनमें से अहम मुद्दा ये त्रिपुरा मोथा हो सकता है क्योंकि जो आदिवासी वोट और जो ग्रेटर टिपरा लैंड की जो मांग को लेकर जो प्रद्युत देव वर्मा वो आगे बढ़ते हैं, लोगों के पास जाते हैं, वो।
बिल्कुल ठीक है, प्रद्योत देव वर्मा के का जो राजमहल है वहीं पर मौजूद हैं इस वक्त हमारे संवाददाता, और अंदर से वो कब निकलेंगे इंतजार करना होगा, लेकिन इस बार यकीनन बड़ा फैक्टर बनकर वो सामने आए हैं, आदिवासियों के मुद्दे को उठा रहे हैं।